मीरा भाईंदर महानगर पालिका परिवहन उपक्रम के माध्यम से आज माझी बस इस मोबाइल ऐप का ओपनिंग हुआ है और इस मोबाइल ऐप से परिवहन सेवा में जितने भी हमारे प्रवासी हैं, उनको ऐप उपयुक्त होने वाला है और इस ऐप के माध्यम से बस कहाँ पे उपलब्ध होगी बस का स्टॉप कहाँ पे है, बस का टाइमिंग क्या है इसकी जानकारी हमें मिलने वाली है। उसी प्रकार इस ऐप के माध्यम से ऑनलाइन टिकट हम आरक्षित कर सकते हैं और इसका सात तारीख से लेकर गूगल प्ले स्टोर के माध्यम से इस पर हम डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये सेवा मीरा भाईंदर महानगर पालिका परिवहन सेवा के अंतर्गत शुरू हो गई है।
नमस्कार, आदाब, आप देख रहे हैं साबिर शेख के साथ ऑन रिकॉर्ड मीरा भाईंदर। मीरा भाईंदर महानगर पालिका की सत्ताधारी भारतीय जनता पार्टी द्वारा मीरा भाईंदर शहर में चल रही परिवहन समिति में एक ऐप का लॉन्च किया गया है। मीरा भाईंदर शहर में हमारे जो यात्री है, इन यात्रियों की सुविधाओं के लिए जो ऐप लॉन्च किया गया है, उसकी जानकारी देने के लिए हमारे साथ में परिवहन सभापति मंगेश पाटिल है। हम उनसे जानना चाहेंगे कि ये किस तरह का ऐप है और उससे किस प्रकार की सुविधा हम हमारे शहर के यात्रियों को मिलेगी। पाटिल जी, आपका कार्यकाल शायद ख़त्म हो रहा है और ये आज शायद आज का आपका आखिरी दिन है। आप बताइए कि ये किस प्रकार की सुविधा महानगर पालिका द्वारा दी जा रही है।
मीरा भाईंदर महानगर पालिका की तरफ से इंटेलिजेंट ट्रांसपोर्ट सिस्टम ये हम लोग नए यूज़ कर रहे हैं। उसमें जो पैसेंजर है उन पैसेंजर को अपना लोकेशन, जैसे कि हम लोग अभी मीरा भाईंदर कॉर्नर में खड़े हैं और मुझे भाईंदर में जाना जाना है या उत्तन जाना है, तो ऐप अगर आप डाउनलोड करते हैं उस ऐप में आप अगर जाते हैं तो आपको उस बस का लोकेशन परफेक्ट पता चलेगा। आपकी आने वाली बस समझ के चलिए एक नंबर है या दो नंबर है अठारह नंबर है, वो परफेक्ट उस स्टॉप के ऊपर कितने बजे पहुंचेगी या कितने मिनट पहुंचेगी ये आपको मैसेज मिलेगा। उसके अलावा इस बस में अगर जाने वाले आपको है तो उसमें आपको बस का जो टिकट बुकिंग करना है उसके भी प्रावधान है, लेकिन इसके लिए आपको थोड़ा सा समय लगने वाला है क्योंकि थोड़े से आगे प्रोसेस बाकी है, इसके लिए थोड़ा बाकी है। इसके अलावा आप जिस स्टॉप पे खड़े हैं उस स्टॉप पे अगर जाना है तो वहाँ से आपकी बस कितने मिनट आने से पहले आपको कितना नज़दीक बस स्टॉप मिलेगा वो भी आपको उसमें से मैसेज मिलेगा।
इसके अलावा भी और कुछ उसमें से कुछ सुविधा है उस ऐप में कि यात्री अपना अनुभव शेयर कर सके कि उनका अनुभव कैसा रहा, उसमें कुछ वो फीडबैक दे सके।
नहीं, अभी तक उसे सोचा नहीं उसमें कुछ, लेकिन आपके जो सुझाव दिया उसके बारे में उसे ऐड करने के लिए बोल रहा हूँ।
इसके अलावा और आपके कार्यकाल में जो शा- शायद आपको बहुत ही कम समय मिल पाया है लॉकडाउन के चलते और किस प्रकार की आपने ख्वाहिशें की थी, किस प्रकार की इच्छाएं जताई थी कि आपके कार्यकाल में सभापति रहते हुए आप ये कर पाएंगे या इस तरह से शहरवासियों को सुविधा दे पाएंगे, लेकिन वो नहीं कर पाए, क्या कहेंगे आप?
सर, ख्वाहिशें तो बहुत थी। पहली तो एक ख्वाहिश मेरी थी कि मीरा भाईंदर में इलेक्ट्रिक बस चलनी चाहिए। तो इलेक्ट्रिक बस इस वक्त तो इस साल मतलब दो मार्च 2021 तक चल, चल नहीं पाएंगी, क्योंकि उसमें से मुझे प्रावधान करना पड़ेगा फाइनेंस का। उसके अलावा मीरा भाईंदर में अगर करना है तो उसके लिए मुझे चार्जिंग सेंटर करना है, क्योंकि इलेक्ट्रिक बस चलेगी तो चार्जिंग सेंटर भी चलेगी। तो उसका जो सिस्टम है क्या है उसका अनुभव हमें ले लेने के लिए वसई, सॉरी वसई नहीं, न्यू बॉम्बे कॉरपोरेशन में हम जाने वाले हैं। इसके अलावा केरला में भी है, लेकिन केरला में जाएंगे नहीं जाएंगे वो सोच सोच के अलावा, लेकिन नज़दीक में न्यू बॉम्बे कॉरपोरेशन ये सिस्टम बनाई है, तो न्यू बॉम्बे में हम जाके उसके बारे में टोटल स्टडी करके नेक्स्ट बजट में हम लोग इलेक्ट्रिक बस के कम से कम चार या पाँच पाँच बस हम लोग बेस तो फॉर्मेलिटी करके हम लोग चलाने की कोशिश करेंगे।
पाटिल साहब, एक सवाल हमारे मन में काफ़ी दिनों से था कि जिस कर्मचारी थे हमारे परिवहन समिति के जो, जो बसें जो चलाते, चाहे वो ड्राइवर हो या कंडक्टर हो, इन लोगों ने स्ट्राइक कर दिया था, उस वक्त आप कहीं पर दिखाई नहीं दिए, नदारद रहे आप, सब जो कि यहाँ पे जनता को काफ़ी परेशानी हुई, उस वक्त आपके कोई भूमिका ऐसा स्पष्ट रूप से नहीं दिखाई दी थी, क्या कहेंगे आप?
ये गलतफहमी है। एक्चुअली मैं यूनि जो स्ट्राइक पे बैठे थे उनके कांटेक्ट में मैं कंटिन्यू था, हमेशा डेली एक या दो सब यूनियन के मुझे कर्मचारी फ़ोन करते थे, उनसे कांटेक्ट में था। रहा सवाल पेमेंट का, उनको पेमेंट करना ज़रूरी था, लेकिन ठेकेदार का कहना है कि मुझे कॉरपोरेशन ने पैसा नहीं दिया, इसके लिए लॉकडाउन के पीरियड का जो लोड है सैलरी का वो मैं कर नहीं पाऊँगा। इसके लिए हम लोग ने, समिति ने एक ठराव पारित किया था कि लॉकडाउन के पीरियड का जो भी कुछ थोड़ा सा फंड रहेगा उनको एडजस्ट करके काउंटर को दे दीजिए तो सैलरी पे करेंगे। हमने ठराव किया, लेकिन मीरा भाईंदर के प्रशासन ने, आयुक्त ने वो विखंडित के लिए भेजा, वो निलंबन करके आया है। आज ही मेरे मीटिंग में वापस वो था, सब्जेक्ट था, क्योंकि तीस दिन के अंदर मंत्रालय में हमें अभिवेदन देना था, तो अभिवेदन हम लोग आज भेज रहे कि उनको कम से कम सैलरी पे करने के लिए जो भी है पैसा लगेगा उस ठेकेदार को दे दीजिए ताकि कर्मचारी को सैलरी मिलना चाहिए।
नहीं तो क्या ये माना जाए कि सत्ता, आप सत्ताधारी हो और प्रशासन आपकी बात नहीं सुनता है? यहाँ पर स्ट्राइक के करीब एक महीने तक वो खींची गई, आपकी तरफ से कोशिश जो है वो भी कुछ ऐसा उसमें से कुछ खास उभर कर नहीं आया कि आपकी कोशिशों के चलते स्ट्राइक ख़त्म हुई?
नहीं, ऐसे नहीं है, उसमें दो चीज़ है। एक, कॉन्ट्रैक्टर का कहना है कि मैंने चार या पाँच बार मैंने लेटर दिया कि मुझे एज ए सिक्योरिटी करके दे दीजिए, क्योंकि सिक्योरिटी हटाना किसी भी ठेकेदार का काम नहीं है, सिक्योरिटी हटाना काम है पुलिस का या कॉरपोरेशन का। तो कॉरपोरेशन ने पुलिस डिपार्टमेंट में लेटर दिया नहीं कि इनको सिक्योरिटी प्रोवाइड करो करके, इसके लिए उनको पुलिस मिली नहीं सिक्योरिटी के लिए, इसके लिए बस लेट चले, ऐसा कॉन्ट्रैक्टर कहना है। लेकिन नगर पालिका अपने बेस पे सही है पेमेंट के बारे में। नगर पालिका क्या सोचती है कि अगर हम लोग इतना पेमेंट अगर हम लोग देते तो हमारे ऊपर इतना लोड आएगा तो जितने बाकी जो काम है सुविधा करने हैं उसके ऊपर तकलीफ होगी, इसके लिए वो लोग सोच रहे हैं कि नहीं करना है।
पाटिल साहब, आखिरी सवाल मेरा, वो उस वक्त जो स्ट्राइक जो चल रही थी उस वक्त आप नदारद रहे ऐसा माना जा रहा था, आपके तरफ से स्ट्राइक ख़त्म करने के लिए किस प्रकार की कोशिशें की गई?
जी नहीं, मेरा मैंने कॉन्ट्रैक्टर को बार बार बोला कि उनको जो भी है रास्ता सॉल्व करो करके। हमारे आयुक्त से बैठी भी मीटिंग हो गई, हम लोग सब बैठे थे, हमारे नगर सेवक भी थे, सभा नेता भी थे, हम लोगों ने मीटिंग अरेंज की, लेकिन प्रशासन का यही कहना था कि हम लोग पेमेंट नहीं दे पाएंगे। इसके अलावा स्ट्राइक वालों को मैंने बोला कि आप सोच समझ के एडजस्टमेंट करो तो हो जाएगा। आज के दिन भी मैंने बोलने के बाद इनकी मीटिंग हो गई, मेरे ख्याल से उन्होंने कुछ बीस या पच्चीस हज़ार में कुछ फाइनल किया है। अगर बीस हज़ार पच्चीस हज़ार में उनको फाइनल करना था तो इतना लीनली लेट उनको स्ट्राइक नहीं करना चाहिए था, सोच समझ के कहीं ना कहीं एडजस्टमेंट करना चाहिए था। अगर वो एडजस्टमेंट करते थे तो बस भी सुविधा चलती थी, उनको पगार भी मिलता था और आम आदमी जो मीरा भाईंदर के जिनके लिए हम लोग बस चला रही है उनकी सुविधा पूरी मिलती थी।
यह है परिवहन समिति के सभापति मंगेश पाटिल, जिन्होंने बताया कि जो स्ट्राइक चल रही थी एक महीना पहले, दो महीना पहले कर्मचारी को कि उन्होंने बसें बंद कर दी थी, उस दौरान इन्होंने काफ़ी कोशिशें की थी कि किसी तरह से बीच का रास्ता निकालकर दोनों को सहूलत हो और जनता की पर-, परेशानी ना हो। इन्होंने काफ़ी कोशिश की, लेकिन वो कोशिश किसी नतीजे पे नहीं पहुंची। बहरहाल सभापति कार्यकाल का इनका आज का आखिरी दिन है और आज के दिन इन्होंने जो मेयर Jyotsna Hasnale के हाथों और जो और भी जो यहाँ के जो पदाधिकारी हैं उनके द्वारा जो ऐप को लॉन्च किया गया है हम मीरा भाईंदर शहर के यात्रियों के लिए, उस ऐप का वो सभी यात्री लोग उसका ज़रूर फ़ायदा उठाएं। आप देख रहे हैं आरिफ कुरैशी और साबिर शेख के साथ ऑन रिकॉर्ड मीरा भाईंदर। धन्यवाद।